नमस्ते दोस्तों, dawa jankari चैनल में आप सभी लोगों को स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे एक cough syrup के बारे में। यदि दोस्तों आपको सूखी खांसी, dry cough की समस्या है तो उस कंडीशन में जो सिरप है इसको यूज़ किया जाता है, जिसका नाम है Rexcof D S N S syrup. दोस्तों वीडियो में आपको जानने को मिलेगा ये जो सिरप है ये और इनके अलावा कौन सी कौन सी कंडीशन में आप यूज़ कर सकते हो, इसका क्या क्या फ़ायदा हो सकता है, कितना असरदार ये सिरप है दोस्तों, इसका dosage का मात्रा क्या क्या होता है, क्या क्या सावधानी रखना होता है, साइड इफेक्ट क्या क्या हो सकते हैं इस सिरप को लेने की वजह से। इनके अलावा दोस्तों ये जो प्रोडक्ट है कौन सी कंपनी का बना हुआ प्रोडक्ट है, इसका price कितना है, packing है और कंटेंट क्या क्या इंपॉर्टेंट कंटेंट दोस्तों इसमें इस्तेमाल है। तो इन सभी चीज़ों से जुड़ी बढ़िया जानकारी दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा, जिसके लिए दोस्तों आपको वीडियो को पूरा देखना है। उससे पहले दोस्तों जरूर हमारे चैनल dawa jankari को आप सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह आने वाले कई और वीडियो को देखने के लिए। साथ में बेल का आइकन को भी प्रेस करें जैसे सबसे पहले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरुआत कर लेते हैं Rexcof D S N S cough syrup के बारे में। तो दोस्तों ये जो सिरप है सिप्ला प्राइवेट लिमिटेड द्वारा बना हुआ एक प्रोडक्ट है, जो कि बहुत ही अच्छा, बहुत ही जाने माने एक ब्रांड है दोस्तों। और इसमें जो कंटेंट है दोस्तों वो है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइन I P ten milligram. ये एक दोस्तों एंटीटिसिव है जो कि हमारे ब्रेन के अंदर जो कॉफ सेंटर है उसको सप्रेस करके काम करता है, मतलब उसको एक्टिविटी को कम कर देता है और कफ को रिड्यूस करता है। साथ ही में दोस्तों ये एक N M D A receptor antagonist भी कहा जाता है, उसको ब्लॉक करने का भी ये काम करता है। इनके अलावा दोस्तों इसमें कंटेंट है क्लोरफेनामाइन मेलिटेड I P two milligram. इसको दोस्तों हम लोग सी पी एम भी कहते हैं। ये एक दोस्तों एंटी हिस्टामिन क्लास की दवा है, मतलब एलर्जी जो कंडीशन है उसको रिड्यूस करने का ये काम करता है। अब दोस्तों जानेंगे जो सिरप है इसका packing एंड price के बारे में। तो दोस्तों एक हंड्रेड एम एल बहुत ही ब्यूटीफुल बॉटल packing में आता है। इसका price है हंड्रेड इलेवन रुपीज़, एक सौ ग्यारह रुपीज़ में आपको हर एक प्रकार इंडिया का मेडिकल शॉप में ये जो सिरप है इजीली उपलब्ध हो जाएगा। ऑनलाइन में भी दोस्तों ये सिरप इजीली आपको मिल जाता है। और दोस्तों यदि बात किया जाए इस सिरप के यूज़ के बारे में पूरी डिटेल्स में, तो दोस्तों मेनली ये जो सिरप है ये एक cough syrup है, मतलब dry cough को आपको यदि सूखी खांसी की समस्या है तो उसको रोकने के लिए, उसको ठीक करने के लिए जो सिरप है डॉक्टर प्रेस्क्राइब करता है। इनके अलावा दोस्तों यदि आपको एलर्जिक कंडीशन के कारण खांसी हो रही हो, उसमें जुकाम है, सर्दी है, रनिंग नोज़, रनिंग आई की समस्या है, आपको बार बार छींके आ रहे हो, गले में इरिटेशन, डिस्कम्फर्टेबल जैसा आपको लग रहे हैं, तो उस कंडीशन में दोस्तों जो डॉक्टर है इस सिरप को प्रेस्क्राइब करता है। इनके अलावा दोस्तों जो इस व्यक्ति स्मोक करता है, बीड़ी सिगरेट का स्मोक करता है, उसके वजह से यदि व्यक्ति को सूखी खांसी की दिक्कत होता है, समस्या होता है, तो उसको रोकने के लिए, उसको ठीक करने के लिए भी डॉक्टर दोस्तों ये जो सिरप है प्रेस्क्राइब करता है। बहुत ही अच्छा एक सिरप है दोस्तों, इसका रिजल्ट भी बहुत ही शानदार आता है। दोस्तों आप जानेंगे इस सिरप को कैसे आप यूज़ कर सकते हो, मतलब dosage का मात्रा क्या क्या हो सकता है। तो दोस्तों जो एडल्ट है अठारह साल से ऊपर में जो है उसको डॉक्टर दिन में तीन टाइम लेने को सलाह देता है, सुबह, दोपहर, शाम। पाँच एम एल करके दोस्तों खाना खाने के बाद या खाना खाने से पहले दोनों ही समय आप ले सकते हो, लेकिन आधा घंटे का अंतर उसमें देना होता है दोस्तों।
और dosage के बारे में आप अपने डॉक्टर का भी दोस्तों सलाह ले सकते हो। और ये जो सिरप है दोस्तों, पुरुष महिला दोनों ही इस सिरप को यूज़ कर सकते हैं। छोटे बच्चों के लिए ज़रूर आप अपने डॉक्टर का सलाह से इस्तेमाल करें और जो प्रेग्नेंट लेडी है वो भी डॉक्टर का सलाह से इस सिरप को इस्तेमाल करें। और कुछ कुछ सावधानी रखना होता है दोस्तों इस सिरप को यूज़ करने से पहले, जैसे यदि आप अल्कोहल का सेवन करो उस कंडीशन में इसको यूज़ ना करें, इसके बारे में जरूर डॉक्टर का सलाह लें, अल्कोहल को अवॉइड करें इस सिरप के साथ। स्मोक ना करें दोस्तों इस सिरप के साथ लेने लेने से। और जो व्यक्ति ड्राइविंग करता है, हैवी मशीनरी वर्क करते हैं, तो उसको भी अवॉइड करें, क्योंकि दोस्तों इस सिरप को लेने के बाद आपको नींद भी आ सकता है दोस्तों।
और दोस्तों यदि सिरप आप यूज़ कर रहे हो उस कंडीशन में इन सारे बातों का ज़रूर ध्यान रखें, जैसा कि
यदि आप कोल्ड वाटर पी रहे हो तो उसको अवॉइड करें, ठंडा पानी ना पिए, कोल्ड ड्रिंक को अवॉइड करें और गर्म पानी के साथ नमक डाल के आप दिन में दो बार गार्गिल करें। ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीने की कोशिश करें, जिससे इस सिरप का जो रिजल्ट है और भी अच्छा आ जाएगा। आपको फोर टू फाइव डे के अंदर जो ड्राई कॉफ की समस्या है, जो खांसी की समस्या है, वो दूर हो जाएगा दोस्तों। और दोस्तों यदि बात किया जाए तो साइड इफ़ेक्ट के बारे में, तो दोस्तों ऐसे तो नॉर्मली में इस सिरप में किसी भी प्रकार साइड इफेक्ट नहीं है, बहुत ही सेफ, बहुत ही अच्छा सिरप है। लेकिन यदि आप एक्सेस ज़्यादा यूज़ करते हो, दिन में इसका जो मैक्सिमम dosage है पंद्रह एम एल, उससे यदि ज़्यादा आप यूज़ करते हो उस कंडीशन में आपको कुछ कुछ साइड इफेक्ट हो सकता है। जैसे आपको नींद ज़्यादा आ सकता है, पेट में ख़राब हो सकता है पेट, इनके अलावा आपको पसीना ज़्यादा आ सकता है, हार्ट बीट जो है वो फास्ट हो सकता है, उल्टी हो सकता है, डिजीनेस, डायरिया, रैशेस जैसे कुछ कुछ साइड इफेक्ट हो सकता है। तो दोस्तों ये और इनके अलावा यदि इनमें कुछ साइड इफेक्ट आपको महसूस होता है तो तुरंत इस सिरप को लेने को स्टॉप करके अपने डॉक्टर से संपर्क करें, जैसे कि आपको फर्दर ट्रीटमेंट मिले। तो यही था दोस्तों Dexocof D S N S syrup के बारे में सब कुछ। उम्मीद करते हो कि दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो वीडियो जोर से लाइक करें और जरूर दोस्तों हमारे चैनल dawa jankari को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.